नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया ख़बर LIVE. आपके साथ मैं अनुव्रत शर्मा। खबर आ रही है नर्मदा जिले के statue of unity के परिसर में होटल और रेस्टोरेंट चल रहे हैं, जो स्वच्छता अभियान की धड़ल्ले से धज्जियाँ उड़ा रहे हैं। statue of unity देखने के लिए देश विदेश से लाखों पर्यटक आते हैं। प्रशासन द्वारा उनके लिए खाने पीने की सुविधाएँ परिसर में ही उपलब्ध करवाई जाती हैं, लेकिन इसके रफ मटेरियल यानी कचरे को निकालने की कोई खास व्यवस्था ना होने के कारण यह कचरा केवड़िया कॉलोनी के नज़दीक घवाना गांव के ब्रिज के नीचे छोड़ा जाता है। यह कचरा पानी में मिलकर सीधा नर्मदा नदी में चला जाता है, जिससे नर्मदा नदी प्रदूषित हो रही है और इसके कारण जलीय जीव प्रभावित हो रहे हैं। हालांकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्वच्छता अभियान का प्रोजेक्ट चला रहे हैं। पीएम मोदी ने कहा था कि गंगा में स्नान करने से पवित्र होते हैं, लेकिन नर्मदा में तो मात्र दर्शन से ही लोग पवित्र हो जाते हैं। ऐसा उल्लेख हमारी भारतीय संस्कृति में भी किया गया है। यहाँ पर प्रशासन तंत्र की बहुत ही बड़ी लापरवाही उजागर हुई है, इसलिए प्रशासन की जिम्मेदारी बनती है कि कचरे को डंप किया जाए, जिससे जलीय जीव को नुकसान ना हो और आसपास का क्षेत्र प्रदूषण मुक्त हो। इसके लिए जो भी जिम्मेदार व्यक्ति है उनके खिलाफ ठोस कार्रवाई की नीति अपनाई जानी चाहिए। गुजरात नर्मदा से गौतम व्यास की रिपोर्ट।
बड़िया कॉलोनी के नज़दीक में विश्व की सबसे बड़ी प्रतिमा statue of unity का निर्माण हुआ है, जो देखने के लिए यहाँ पर हजारों की संख्या में देश विदेश से प्रवासी आते हैं। हालांकि प्रशासन तंत्र द्वारा यहाँ पर प्रवासियों के लिए बड़ी बड़ी होटलें खोली गई है, जिसमें खाने पीने की सुविधा उनको दी जाती है। लेकिन प्रशासन तंत्र की एक खामी यही है कि ये उसका ये जो रफ, जो कचरा, जो मटेरियल है, उसको वहाँ पर statue of unity के नज़दीक के परिसर में उसको छोड़ने की कोई जगह न होने के कारण यह कचरा जो है वह गबड़ा ब्रिज के नीचे नदी के पास छोड़ा जाता है, जिससे यह कचरा जो है वह पूरा कचरा नर्मदा नदी में मिलता है। हालांकि नर्मदा नदी को लोग पवित्र मानते हैं। हमारे देश के वड़ा प्रधान भी अभी स्वच्छता अभियान के लिए कई सारे प्रोजेक्ट चला रहे हैं, लेकिन यहाँ पर प्रशासन तंत्र की बेदरकारी के कारण यह जो कचरा है वह नर्मदा नदी में मिलता है और नर्मदा नदी प्रदूषित होती है। क्या प्रशासन तंत्र द्वारा यह कचरे का योग्य निकाल करने की व्यवस्था होगी या सब सलामत है की नीति अपनाई जाएगी? इंडिया ख़बर LIVE से मैं गौतम व्यास, गुजरात, नर्मदा।